Hi everyone, welcome back to your own channel learn to invest में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज एक और पोर्टफोलियो को हम रिव्यू के, तो जिनका ये पोर्टफोलियो है इनका नाम है समीर एंड इनका एज है ट्वेंटी सिक्स ईयर्स। तो ये एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है एंड uh, इन्होंने टोटल जो पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट किया है वो है five point zero six lakh rupees का। तो इन्होंने दो स्टॉक में सबसे ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड किया है वो इन्होंने हाईलाइट किया है एंड वो है एक लक्ष्मी ऑर्गेनिक एंड दूसरा है हैप्पीएस्ट माइंड। दोनों कंपनी की अगर बात करें तो दोनों मिड कैप कंपनीज है एंड दोनों कंपनी में बहुत ही फास्ट ग्रोथ फ्यूचर में आ सकता है ऐसा एक्सपेक्टेड है। एंड गवर्नमेंट का जो एंटी डंपिंग ड्यूटी है उससे फ़ायदा मिल रहा है लक्ष्मी ऑर्गेनिक को एंड हैप्पीएस्ट माइंड का जो बिजनेस मॉडल है जो सर्विस कंपनी प्रोवाइड करता है तो उसका भी डिमांड फ्यूचर में बहुत बढ़ने वाला है। तो दोनों कंपनीज काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो अगर आप मिड कैप कंपनीज में निवेश करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से ये दोनों कंपनी बहुत अच्छी कर सकते। जैसे कि आपने बताया कि आपका एज जो है वो ट्वेंटी सिक्स ईयर्स है, तो मेरे हिसाब से आप थोड़ा ज़्यादा रिस्क बाकी लोगों से ले सकते हो। तो दोस्तों इनका टारगेट है कि वन करोड़ का वेल्थ ये क्रिएट करेंगे नेक्स्ट टेन टू फिफ्टीन ईयर्स के अंदर एंड दस हज़ार का एस I P ये करेंगे अपने पोर्टफोलियो में। तो चलिए अभी देख लेते कि कैसा पोर्टफोलियो इन्होंने बिल्ड किया है एंड कैसे इस पोर्टफोलियो को और भी बेटर बनाया जा सकता है। सो, दोस्तों इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है फाइव लाख सिक्स थाउजेंड का एंड करेंटली पोर्टफोलियो का size six lakh sixty nine thousand का बन चुका है, यानी कि लगभग एक लाख साठ हज़ार के आसपास का इनको प्रॉफिट हो रहा है। अगर बात करें इनके एलोकेशन के रिलेटेड तो इन्होंने लार्ज कैप में टोटल 41 परसेंट का एलोकेशन प्रोवाइड किया है, मिड कैप्स में 35 परसेंट एंड स्मॉल कैप्स में 23 परसेंट का एलोकेशन इन्होंने प्रोवाइड किया है। अगेन दोस्तों यहाँ पे कोई फिक्स्ड रूल तो नहीं है कि आपको 60 परसेंट लार्ज कैप में देना चाहिए, 30 परसेंट आपको मिड कैप में देना चाहिए, 10 परसेंट स्मॉल कैप में देना चाहिए। तो आप कह सकते हो कि जिनका रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी थोड़ा ज़्यादा है तो वो थोड़ा ज़्यादा allocation mid cap and small cap में प्रोवाइड कर सकते। तो ऐसा कोई फिक्स्ड रूल नहीं है, but small cap and mid cap sector में जो कंपनीज में आप निवेश कर रहे हो तो वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कंपनीज बहुत अच्छा होना चाहिए, उनके अर्निंग्स ग्रो करना चाहिए एंड क्वालिटी कंपनीज होना चाहिए, स्मॉल कैप हो तो भी अच्छा होना चाहिए। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है mid cap company Indian energy exchange, 22,000 का इन्वेस्टमेंट, 22% का प्रॉफिट, 5,000 का प्रॉफिट है। बहुत अच्छा कंपनी, बहुत अच्छा कर रहा है, अर्निंग्स ग्रो कर रहा है एंड इंडिया में ये एक्सपेक्टेड है कि आगे जाकर जो पावर ट्रांजैक्शन होगा वो एक्सचेंजेस के थ्रू बहुत ज़्यादा होने वाला है। एंड वहाँ पे अगर देखोगे तो I E X market leading company है and type monopoly type companies को कह सकते हो। तो अच्छा कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट इनके पास है I R C T C and लगभग पच्चीस हज़ार के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, 54% का काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इनको हो रहा है। अगेन बहुत अच्छा कंपनी इन्होंने पिक किया है, स्ट्रॉन्ग एंड मोनोपोली कंपनी, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों इनके पास कंपनी है आईसेक एंड आईसेक का जो पूरा नाम है वो है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की अगर बात करें तो कंपनी अच्छा है, कंपनी इंटरेस्टिंग है।
एंड अगर आप देखोगे तो वैल्यूएशन आपको रीजनेबल देखने को मिलेगा। 14 के पी पे स्टॉक ट्रेड होता है। कंपनी काम क्या करता है तो वही जो ब्रोकिंग का बिजनेस है, इसके अलावा जो मर्चेंट बैंकिंग का बिजनेस है या जो एडवाइजरी सर्विसेज है वो ये कंपनी प्रोवाइड करता है। बट एज ऑफ नाउ मेरे हिसाब से इससे एक इंटरेस्टिंग और कंपनी है एंड वो है एंजल वन। तो एंजल वन के ऊपर आप फोकस कर सकते हो क्योंकि अगर आप देखोगे जो डिस्काउंट ब्रोकर है वहाँ पे Zerodha, Upstox and Angel One का ही नाम आपको सुनाई देगा। एंड Zerodha एंड Upstox तो लिस्टेड नहीं है एंड Zerodha शायद से लिस्ट होगा भी नहीं। एंड Zerodha अगर देखोगे तो अपना खुद का कोई ऐड प्रोवाइड नहीं करता है, टीवी में यूट्यूब में आपने कभी Zerodha का ऐड नहीं देखा होगा। एंड Upstox एड प्रोवाइड करता है एंड एंजल वन बहुत ज़्यादा एड्स के ऊपर स्पेंड कर रहा है जिससे कंपनी का ब्रांड अभी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन रहा है एंड उस कंपनी के जो अर्निंग्स है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है। एंड यहाँ पे आप कह सकते हो कि एंजल का जो ऐप है प्ले स्टोर में अगर जाके रेटिंग देखोगे तो बहुत अच्छा रेटिंग है। Zerodha में जितना रेटिंग है उतना आपको एंजल वन में भी रेटिंग देखने को मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से एंजल वन के ऊपर आप फोकस कर सकते हो, वो थोड़ा सा बेटर रिटर्न शायद से प्रोवाइड कर सकता है आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के मुकाबले। ओके एंड अगेन मैं आपको सेल नहीं करने को बोलूंगा बट आप उसको भी ट्रैक कर सकते हो, जो कंपनी आपको बेटर लगे तो वहाँ पे आप शिफ्ट कर सकते हो। नेक्स्ट इनके पास है जुबिलेंट फूड, 16,000 का इन्वेस्टमेंट है। करेंटली इनको 16% का लॉस हो रहा है बट कंपनी अभी भी स्ट्रॉन्ग है, फंडामेंटल अभी भी अच्छा है एंड लॉन्ग टर्म के लिए आप इस कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि क्यूएसआर में one of the best company है। ज़्यादातर क्यूएसआर कंपनीज आपको लॉस मेकिंग देखने को मिलेगा but Jubilant Food is a profit making company. उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है जुबिलेंट इंग्रेविया एंड इस कंपनी का बेसिकली आप कह सकते हो डीमर्जर हुआ है एंड 2021 फरवरी के टाइम पे कंपनी का लिस्टिंग हुआ है। तो किससे डिमर्जर हुआ है? जुबिलेंट लाइफ साइंसेस एक कंपनी है वहाँ से डिमर्जर इसका हुआ है। तो इसी वजह से प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के रिलेटेड अगर बात करें तो इनका पुराना जो एनुअल रिपोर्ट है जुबिलेंट लाइफ साइंस का वो उठा के आपको देखना पड़ेगा अगर आपको पूरा इनका जो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है सिर्फ इस कंपनी का जानना है। बाकी स्क्रीनर पे अगर जाओगे तो आपको 2021 एंड अभी का मिलेगा एंड उस हिसाब से अगर देखो तो बहुत अच्छा जो प्रॉफिट है वो इस टाइम पे ग्रो कर रहा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है तो मेरे हिसाब से चाहो तो आप कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि बिजनेस मॉडल भी कंपनी का बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कंपनी लाइफ साइंसेज जो केमिकल्स है वो मैन्युफैक्चर करता है, जो स्पेशलिटी केमिकल्स है वो मैन्युफैक्चर करता है एंड 40% एक्सपोर्ट से आता है, तो जियोग्राफिकल मिक्स भी काफ़ी अच्छा है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है। तो अकाउंट कंटिन्यू मेरे हिसाब से अगर आपने स्टडी करके लिया है। नेक्स्ट है केपीआईटी टेक एंड 4700 का इन्वेस्टमेंट है, 20% का प्रॉफिट है। It is a good company, तो लॉन्ग टर्म के लिए चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि अर्निंग्स ग्रो कर रहे हैं। पर साथ ही साथ आपको ये भी पता होना चाहिए एज ए रिस्क फैक्टर कि कंपनी ऑटो के रिलेटेड है एंड ऑटो सेक्टर अगर अच्छा नहीं करेगा तो अर्निंग में इंपैक्ट आ सकता है इस कंपनी का। बहुत सारे लोग एग्री नहीं करना चाहते इस पॉइंट से, बट आपको जो पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स एक कंपनी का दोनों पता होना चाहिए कि क्या सही जा सकता है क्या गलत जा सकता है। ओके एंड किसी भी कंपनी से कभी भी इमोशनली कनेक्ट नहीं होना चाहिए। And KPIT Tech as of now अच्छा कंपनी बट अर्निंग को ट्रैक करना चाहिए।
नेक्स्ट है अदानी पावर एंड इधर पे 14,700 का इन्वेस्टमेंट है, 13% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। मेरे हिसाब से अदानी पावर से अच्छे कंपनी आपको मिल जाएंगे। टाटा पावर मुझे थोड़ा सा बेटर लगता है क्योंकि उसके अंदर आपको रिन्यूएबल एंड जो ईवी का चार्जिंग स्टेशन वाला बिजनेस है वो सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, तो मेरे हिसाब से वो थोड़ा सा बेटर है। बट अदानी ग्रुप ने दोस्तों 2021 में एंड 2022 में टिल डेट बहुत ज़्यादा रिटर्न कमा के दे रहा है। तो आप कह सकते हो कि अदानी बेसिकली एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है। तो इधर पे जो इन्वेस्टर इन्होंने काफ़ी बड़ा पैसा कमाए हैं एंड अदानी ग्रुप के जो स्टॉक्स है इनको प्रेडिक्ट कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। इस टाइम पे अगर देखोगे तो बहुत कम टाइम के अंदर अदानी पावर का स्टॉक बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। मेरे एक फ्रेंड ने भी निवेश किया है रिसेंटली, उनको उसको काफ़ी बड़ा प्रॉफिट मिला है। तो मैंने कहा आज ही कहा कि प्रॉफिट बुक कर लो, कहाँ पे या पे गिरावट स्टार्ट होगा किसी को नहीं पता, क्योंकि शॉर्ट टर्म में काफ़ी बड़ा प्रॉफिट मिला है तो बुक कर लो, तो उसने बुक कर लिया। बट मेरे हिसाब से आपको कर्जा देखना चाहिए, बिजनेस देखना चाहिए कि पावर का जो बिजनेस है वो कितना ग्रो कर सकता है। एंड 65,000 करोड़ का कंपनी है बट 52,000 करोड़ का कर्जा है, तो कर्जा भी काफ़ी है, तो वो चीज़ भी आपको देखना चाहिए क्योंकि जब आप किसी कंपनी में निवेश कर रहे हो तो उस बिजनेस में आप निवेश कर रहे हो तो उस बिजनेस के ऊपर आपका कन्विक्शन होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि रिटर्न दे रहा है तो मैं निवेश कर देता हूँ, आपको बिजनेस देखना चाहिए। एंड मेरे हिसाब से टाटा पावर का बिजनेस थोड़ा सा बेटर लगता है अदानी पावर से। नेक्स्ट है Asian paint and Asian paint में इन्होंने 15,000 का इन्वेस्टमेंट किया है। अभी तो 3.5% का लॉस है बट काफ़ी स्ट्रॉन्ग एंड क्वालिटी कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप आराम से कंटिन्यू कर सकते हो एंड कंसिस्टेंसी के साथ आपको रिटर्न मिलता जाएगा। नेक्स्ट है एस्ट्रल एंड इधर पे लगभग 20,000 का इन्वेस्टमेंट है एंड इधर पे अभी तो कोई प्रॉफिट नहीं बट बहुत स्ट्रॉन्ग एंड लीडिंग कंपनी को उन्होंने पिक किया है। पाइपिंग सेगमेंट में one of the best company है, तो मेरे हिसाब से आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो एंड कंटिन्यू करके बहुत ही एग्रेसिव रिटर्न आप जनरेट कर सकते हो एस्ट्रल से। नेक्स्ट है ए डब्ल्यू एल यानी कि अगेन अदानी ग्रुप की कंपनी है, Adani Wilmar limited. And Adani group में अगर देखोगे तो जो कंपनीज है वो बहुत ही हाई पीई पे ट्रेड होता है। जैसे कि अदानी पावर के बारे में हमने डिस्कस किया थोड़े टाइम पहले, तो उसका पीई अगर देखोगे तो 230 के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा। वैल्यूएशन बहुत हाई है। बट अगर हम अदानी विलमार की बात करें तो इसका पीई भी हायर साइड में, अगर आप एफएमसीजी सेक्टर की बाकी कंपनीज की बात करोगे तो इसका पीई 98 पे है। रिटर्न काफ़ी बड़ा कंपनी ने दिया है बट कंपनी का दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट बहुत अच्छा था एंड एक ग्रोइंग कंपनी, अर्निंग ग्रो कर रहा है, तो मेरे हिसाब से अदानी विलमार को आप कंटिन्यू कर सकते हो एंड 26% का रिटर्न भी इनको मिल रहा है। बट अगेन अर्निंग्स को ट्रैक करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इनके पास नेक्स्ट कंपनी रिलैक्सो एंड इधर पे 10,400 का इन्वेस्टमेंट है, 2.5% का लॉस है but it is a good company. अभी थोड़ा आप कह सकते हो कि हेडविंड चल रहा है बिजनेस में, मार्जिन में थोड़ा सा प्रेशर है बट लॉन्ग टर्म के लिए आप आराम से कंटिन्यू कर सकते हो, कंसिस्टेंट कंपनी है। नेक्स्ट है रूट मोबाइल एंड 18,700 का इन्वेस्टमेंट है, 11.5% का लॉस इनको हो रहा है बट रूट मोबाइल ने रिसेंटली फंड रेज किया है एंड उसके जरिए आप कह सकते हो कि एग्रेसिव एक्सपांशन कंपनी करने वाला है अपने बिजनेस का एंड जियोग्राफिकल आप कह सकते हो जो प्रेजेंस है और भी यहाँ पे बढ़ाने वाला है कंपनी। तो लॉन्ग टर्म के लिए चाहो तो रूट मोबाइल को कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि अर्निंग्स इस कंपनी का ग्रो हो रहा है।
नेक्स्ट है टाटा मोटर्स एंड इधर पे 5200 का इन्वेस्टमेंट है, 17% का लॉस इनको हो रहा है। तो अच्छा किया इन्होंने दैट इन्होंने एलोकेशन बहुत हाई नहीं रखा है, क्योंकि टाटा मोटर्स में भी हेडविंड यानी कि बिजनेस में थोड़ा सा नियर टर्म प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। जैसे कल हमने एक अपडेट देखा था कि जो टेस्ला है, जो कि आप कह सकते हो इलेक्ट्रिक व्हीकल स्पेस में मार्केट लीडर है ग्लोबली, तो उसने भी अपना प्रोडक्शन है वो बंद रखा है शंघाई में, क्योंकि चाइना में कोविड के केसेस काफ़ी बढ़ गए। एंड टाटा मोटर्स का भी जो सबसे बड़ा डिवीजन है जहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है जे एल आर, तो आप कह सकते हो कि जे एल आर का सेल्स कहाँ से आता है ज़्यादा, यूरोप एंड चाइना से। यूरोप में भी प्रॉब्लम है, चाइना में भी कोविड का केसेस काफ़ी बढ़ रहा है, तो सेल्स में इंपैक्ट आ सकता है, रिजल्ट में इंपैक्ट देखने को मिल सकता है टाटा मोटर्स का, तो वो चीज़ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है टाटा पावर, 16,600 का इन्वेस्टमेंट है, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है 44% का, अच्छा कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। एंड आगे जाके फ्यूचर में अगर इनका रिन्यूएबल का बिजनेस अलग होकर स्टॉक मार्केट में लिस्ट होता है तो आप पूरा जो इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो, क्योंकि वही मेन बिजनेस है। नेक्स्ट है ट्राइडेंट एंड इधर पे 11,600 का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, 12% का अभी इनको हो रहा है loss, but it is a good company and growing company, तो आप कंटिन्यू कर सकते हो, बट एलोकेशन को कंट्रोल में रखना चाहिए। लोग जैसा सोचते हैं कि ट्राइडेंट में जो पास्ट में रिटर्न मिला है, डेढ़ साल में 10 गुना करके दिया है पैसा, तो वो रिटर्न आपको एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, बट ग्रोइंग कंपनी, अच्छा कंपनी, एलोकेशन कंट्रोल में रख के इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। एंड अगेन टाटा पावर में जो मैंने बताया कि वही मेन बिजनेस है, वो कहने का मतलब ये है दैट uh, वही मेन बिजनेस है जहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है एंड वही रिन्यूएबल का बिजनेस, बाकी डिस्ट्रीब्यूशन के बिजनेस से ज़्यादातर रेवेन्यू आता है कंपनी को। नेक्स्ट है जोमेटो एंड इधर पे 14,800 का इन्वेस्टमेंट है, 3.6% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। अगेन मुझे समझ में नहीं आता इनका वैल्यूएशन एंड जब तक कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं बनता तो मेरे हिसाब से दूसरे कंपनी में इन्वेस्टमेंट करके फ़ायदा है। जो कंपनी प्रॉफिटेबल है, प्रॉफिट कमा रहा है, कैश फ्लो जनरेट कर रहा है, बट लॉस मेकिंग कंपनी में एज ए थंब रूल मैं निवेश नहीं करता हूँ, बट आप चाहो तो होल्ड कर सकते हो अगर आपका कन्विक्शन है, बट वैल्यूएशन थोड़ा हायर साइड में, अगर लॉस मेकिंग होता तो भी बात अलग थी, बट लॉस मेकिंग के साथ साथ वैल्यूएशन बहुत हाई है, तो उस वजह से मैंने अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं किया है जोमेटो में। उसके बाद नेक्स्ट जो कंपनी है ये है लोधा डेवलपर्स एंड इसके ऊपर आई थिंक एक वीडियो पोस्ट करना चाहिए। बहुत सारे लोग एक्सट्रीमली बुलिश हो चुका है, जो कि मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए। लोग बुलिश क्यों होते हैं? सिर्फ और सिर्फ कंपनी का जो स्टॉक का प्राइस मूवमेंट है वो देखकर, बट साथ ही साथ आपको बिजनेस देखना चाहिए, नंबर्स देखना चाहिए, फाइनेंशियल्स देखना चाहिए। अगर आप देखोगे तो ये जो कंपनी इसने रिटर्न ज़रूर काफ़ी अच्छा दिया है लिस्टिंग के बाद, बट साथ ही साथ कंपनी के नंबर्स की अगर आप बात करोगे यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, जो कि आप सिंपली स्क्रीनर डॉट इन के ऊपर जाके चेकआउट कर सकते हो, तो कंपनी का 2016 में जो सेल्स था वो कितना था? वो था 8,200 करोड़ के अराउंड, ओके, 2016 में। एंड आज के दिन यानी कि टीटे में फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2022 एंड इधर पे अगर देखोगे तो तीन सौ करोड़ का आपको सेल्स देखने को मिलेगा। तो आप समझ सकते हो ग्रोथ कितना ही देखने को मिला है। 2016 में जितना था 2022 में भी आपको उतना ही देखने को मिलेगा। तो छः साल में सेल्स उतना ग्रो ही नहीं हुआ। एंड uh, इसी वजह से मेरे हिसाब से ये कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी रिस्की है। एंड डेवलपर जो कंपनीज है वहाँ पे मैं डायरेक्टली निवेश नहीं करता हूँ, तो आप प्रॉक्सी प्ले यहाँ पे कर सकते हो। प्रॉक्सी प्ले थ्रू आप कह सकते हो जो यहाँ पे केबल के कंपनीज है या पाइपिंग कंपनीज है लाइक एस्ट्रल केबल में यहाँ पे पॉलीकैब है या एशियन पेंट या पीडीलाइट, ये जो कंपनीज है प्रॉक्सी प्ले है अगर आप रियल एस्टेट थीम को प्ले करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से रिस्की कंपनी, बट आपको रिटर्न अच्छा खासा मिल रहा है। मैं होता सिंपली तो आपकी जगह प्रॉफिट मैं बुक कर लेता, बट हो सकता है कुछ लोग डिसएग्री करेंगे, बट अगेन ये मेरा पर्सनल व्यू है क्योंकि मैं कंपनी के नंबर्स देखता हूँ। ऐसा नहीं कि रिटर्न अच्छा दिया तो वो कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया, बट बुल मार्केट है तो अच्छा रिटर्न दे दिया, बट नंबर्स के ऊपर आपका ध्यान जरूर होना चाहिए। नेक्स्ट है लक्ष्मी केमिकल एंड इधर पे पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, साठ परसेंट का प्रॉफिट इनको मिल रहा है। काफ़ी अच्छे लेवल पे अपने निवेश किया ढाई सौ के आसपास। तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। मल्टी बैगर रिटर्न ये कंपनी शायद से जनरेट करके दे सकता है। बट अगेन अपने थोड़ा ज़्यादा एलोकेशन दिया है तो आपको ये चीज़ भी पता होना चाहिए कि रिस्क थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि मिड कैप कंपनी है एंड जब फ्लक्चुएशन होता है तो मिड कैप कंपनीज में थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग होता है। बट बिजनेस साइड से अगर बात करें तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये कंपनी है। नेक्स्ट है माइंडट्री एंड माइंडट्री में सत्ताईस हज़ार चार सौ का इन्वेस्टमेंट है, सत्तर परसेंट का इनको मिल रहा है प्रॉफिट। बहुत बढ़िया कंपनी, बहुत बढ़िया ग्रोथ कंपनी शो कर रहा है। बट रिसेंटली माइंडट्री के ऊपर मेन चैनल पे एक वीडियो भी मैंने पोस्ट किया था, आई होप आपने देखा होगा। एंड uh, वो है इनके रिस्क फैक्टर को लेके दैट कंपनी को एक ही कस्टमर से 25% का रेवेन्यू आता है। हालांकि वो कस्टमर काफ़ी पुराना है, काफ़ी अच्छा रिलेशनशिप है, बट फिर भी वो एक ये रिस्क है, अगर बाई चांसली वो कस्टमर नहीं रहता है तो आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा झटका कंपनी को लगेगा कि 25% रेवेन्यू इनका ड्रॉ डाउन हो जाएगा। तो वो जो रिस्क फैक्टर है वो आपको पता होना चाहिए। बाकी एज ऑफ नाउ अच्छा कंपनी है। अगेन लोग क्या करते हैं कि किसी कंपनी में निवेश कर देते तो उस कंपनी के जो नेगेटिव्स है उसके बारे में वो जानना भी नहीं चाहते, उनका मूड ऑफ हो जाता है। बट ऐसा नहीं होना चाहिए Investing में, आपको एकदम मशीन की तरह इन्वेस्टमेंट करना है, किसी कंपनी के साथ इमोशनली कनेक्ट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है पिडिलाइट, बाईस हज़ार छः सौ का इन्वेस्टमेंट है, सिक्स पॉइंट एट परसेंट का इनको प्रॉफिट हो रहा है। बहुत ही अच्छा company, strong and monopoly company है, कंसिस्टेंट कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है पॉलीकैब, पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है एंड फिफ्टी सिक्स परसेंट का बहुत बढ़िया प्रॉफिट। अगेन बहुत अच्छा कंपनी मार्केट शेयर गेन कर रहा है and one of the best mid cap company है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है Prince pipe and twenty four thousand का इन्वेस्टमेंट है, पाँच परसेंट का इनको हो रहा है प्रॉफिट। अगेन बहुत अच्छा कंपनी इन्होंने पिक किया है एंड अर्निंग्स कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है कंपनी का, तो लॉन्ग टर्म के लिए इसको भी आप कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कंपनी है C D S L and इधर पे 7,800 का इन्वेस्टमेंट है, 84% का काफ़ी बड़ा रिटर्न। तो सी डी एस एल को लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो एंड अच्छे खासे लेवल पे आपने निवेश किया है।
उसके बाद है C M S info and C M S info की अगर बात करें तो कंपनी का लिस्टिंग रिसेंटली हुआ है एंड ए टी एम्स की अगर बात करें तो वहाँ पे मार्केट शेयर इस कंपनी के पास सबसे ज़्यादा है, लगभग 24% का जो मार्केट शेयर है ए टी एम सर्विस का तो वो इसी कंपनी के पास है। काफ़ी इंटरेस्टिंग इस टाइम पे देखने को मिल रहा है, तो अर्निंग्स को आपको ट्रैक करना चाहिए। बाकी दिसंबर का जो रिजल्ट है उसकी अगर बात करें तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया है, 20% का इनको प्रॉफिट हो रहा है, 15,000 के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, तो चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो, बट अर्निंग ट्रैक करना चाहिए। नेक्स्ट इनके पास कंपनी दीपक फर्टिलाइजर एंड इधर पे 13,200 का इन्वेस्टमेंट है, 104% का काफ़ी बड़ा प्रॉफिट इनको हो रहा है। एंड स्टिल अगर देखा जाए तो कंपनी का वैल्यूएशन काफ़ी रिजनेबल है, 12 के पीई पे आपको देखने को मिलेगा। एंड कंपनी ग्रो कर रहा है क्योंकि कंपनी के अर्निंग्स ग्रो कर रहा है, प्रॉफिट बहुत अच्छा ग्रो कर रहा है एंड uh, जो रेवेन्यू है वो भी ग्रो कर रहा है। तो मेरे हिसाब से चाहो तो आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको कंटिन्यू कर सकते हो, बट अर्निंग आपको पता होना चाहिए and thesis and anti thesis के बारे में पता होना चाहिए जब आप ऐसे कंपनी में निवेश करते हो, क्योंकि जब अपने निवेश के आपको अच्छा प्रॉफिट मिला तो प्रॉफिट बुक करना भी ज़रूरी है। बुक कब करोगे, जब जो नेगेटिव पॉइंट्स है यानी कि जो एंटी थीसिस है वो प्ले आउट करेंगे तो तब प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। एंड तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि क्या खराब जा सकता है कंपनी में एंड कब मुझे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है दीपक नाइट्राइट, बहुत ही बढ़िया कंपनी है, 11,000 का इन्वेस्टमेंट है, 98% का प्रॉफिट इधर पे। तो मेरे हिसाब से दीपक नाइट्राइट में अभी भी काफ़ी लंबा ग्रोथ आने वाला है लंबे टाइम के लिए, तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। अच्छा कंपनी है एंड अपने कुछ प्रोडक्ट में मार्केट लीडिंग है, मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट इनके पास company is my trip and इधर पे 9,800 का इन्वेस्टमेंट है, 184% का काफ़ी बड़ा यहाँ पे प्रॉफिट इनको हो रहा है, तो काफ़ी अच्छे लेवल पे इन्होंने निवेश किया है। एंड आगे जाके जैसे ट्रैवल एंड टूरिज्म और भी बढ़ेगा तो आप कह सकते हो कि इस कंपनी को और भी बेनिफिट मिलने वाला है एंड काफ़ी एक्सपांशन भी कंपनी कर रहा है, तो चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। नेक्स्ट है हैप्पीएस्ट माइंड एंड इधर पे 66,000 का इन्वेस्टमेंट है, 29% का प्रॉफिट इनको मिल रहा है एंड 827 के लेवल पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, तो अच्छे लेवल पे इन्वेस्टमेंट है, तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। It is a good company and growing company and long term में बहुत ज़्यादा चांस है कि मल्टी बैगर रिटर्न कंपनी प्रोवाइड कर सकता है। तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। तो आपको ये पोर्टफोलियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना एंड uh, कौन से कंपनी से एग्जिट हो जाना चाहिए, किन कंपनीज को ऐड किया जा सकता है वो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। जैसे कि आपके पोर्टफोलियो में हम लोग को बहुत सारे मिड कैप कंपनीज देखने को मिले हैं एंड क्योंकि आपका एज भी बहुत ज़्यादा नहीं है तो आप ज़्यादा रिस्क ले ही सकते हो। बट क्वालिटी कंपनीज के बारे में अगर आपको जानना है तो आप सिंपली आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा इस चैनल पे एंड वहाँ पे हमारे जो कंपनीज है जहाँ पे मैंने खुद पर्सनल निवेश किया तो उनके बारे में आपको पता चलेगा, तो उनको भी आप स्टडी कर सकते हो जो लार्ज कैप एंड अच्छे वाले कंपनीज है। एंड मेरी सबसे बजाज फाइनेंस को आप ऐड कर सकते हो अगर आपको यहाँ पे किसी स्ट्रॉन्ग कंपनी में निवेश करना है जहाँ पे ग्रोथ काफ़ी अच्छा हो तो बजाज फाइनेंस को मेरे हिसाब से ऐड किया जा सकता है एंड इससे पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग बनेगा और भी बेटर बनेगा। बाकी और भी कंपनीज है फार्मा में, डिवीज़ है, then Titan है, डीमार्ट है, तो ये स्ट्रॉन्ग वाली कंपनीज है, इनको अगर ऐड करोगे इंक्लूड करोगे तो पोर्टफोलियो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा। बाकी आपने बताया कि आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो तो आपके पोर्टफोलियो में सिर्फ दो ही कंपनी है, एक माइंडट्री एंड दूसरा हैप्पीएस्ट माइंड है, तो टीसीएस इन्फोसिस को भी चाहो तो आप इंक्लूड करने के बारे में सोच सकते हो।
सो, चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये अपने Portfolio के ज़रिए कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते। तो टोटल जो इन्वेस्टमेंट अभी हमने लिया है ये सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड का लिया है ओके एंड अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यहाँ पे लेते एट्टीन परसेंट की एट्टीन परसेंट का एवरेज रिटर्न इनको मिलेगा एंड uh, इसको एट्टीन कर देते हैं। एंड अगर नेक्स्ट टेन ईयर्स के लिए अपने Portfolio को ये कंटिन्यू करते तो after ten years thirty four lakh का Portfolio का साइज बन जाएगा। एंड दस या पंद्रह साल ये कंटिन्यू करेंगे अपने Portfolio को एंड वहाँ पे एक करोड़ का वेल्थ ये टोटल क्रिएट करना चाहते। तो इस करेंट Portfolio को अगर कंटिन्यू करते हैं ये नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर्स के लिए तो सेवेंटी नाइन लाख का वेल्थ इधर से क्रिएट होगा। एंड इसके अलावा इन्होंने बताया कि एस I P भी ये करेंगे एंड दस हज़ार का एस I P करेंगे तो इसको हम टेन थाउजेंड कर देते एंड एट्टीन परसेंट का अगेन एवरेज रिटर्न अगर इनको मिलता है एंड पंद्रह साल तक अगर एस I P को ये कंटिन्यू करते तो इधर पे नाइन्टी वन लाख का वेल्थ क्रिएट हो जाएगा। यानी कि दोनों को अगर हम ऐड कर दे तो लगभग 1.7 करोड़ का वेल्थ ये क्रिएट कर सकते इन नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर्स अगर 18 परसेंट का एवरेज रिटर्न मिलता है। बट 18 परसेंट का एवरेज रिटर्न हमने लिया है एंड आपका जो यहाँ पे टारगेट है वन करोड़ का वो भी अचीव हो रहा है नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर्स में। तो दैट मीन्स कि आपको बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की भी ज़रूरत नहीं है। आप जो लीडिंग कंपनीज है, क्वालिटी कंपनीज है, तो वहाँ पे भी निवेश करके ऐसे रिटर्न बना सकते हो, क्योंकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखो तो उन्होंने ऐसे ही रिटर्न्स पास्ट में भी कमा करके दिए हैं। जैसा ग्रो अभी यहाँ पे कंपनीज कर रहे तो आगे भी ऐसे रिटर्न एक्सपेक्ट किया जा सकता है, क्योंकि निफ्टी का अगर देखोगे रिटर्न एवरेज तो फोर्टीन फिफ्टीन परसेंट तो निफ्टी रिटर्न देता है। एंड जब आप डायरेक्टली इक्विटीज़ में निवेश करो एंड वहाँ पे भी यहाँ पे चुन चुन के अच्छी कंपनी को रख रहे हो Portfolio में तो बेटर रिटर्न निफ्टी से कमाया जा सकता है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा portfolio review का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोगों को डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। एंड अगर कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो you can join us as a member. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.